नमस्कार दोस्तों, आज बताएंगे l sofa किस तरह से बनाया जाता है। देख सकते हैं ये l sofa का जगह है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इस तरह का हमको पहले प्लाई काट लेना है दस इंची चौड़ा में। उसके बाद जितना लंबा बनेगा सीट के हिसाब से आप कटिंग करके इस तरह से आप ढांचा इस तरह से ठोक लें। देख सकते हैं दोनों साइड। तो इस तरह से ठोका, ठोक दिए हैं। तो ये गोरा जो लगेगा किस तरह से लगेगा आपको बताएंगे। ये दो इंची का है, तो एक इंची बाहर रहेगा, एक इंची अंदर रहेगा। तो यहाँ से हम निशान लगा लेंगे जितना मेरा गोड़ा है। तो उसके बाद एक इंची बाहर रख के फीता, उसके बाद फिर हम जितना गोड़ा है मेरा उतना निशान लगा देंगे। ये देख सकते हैं। उसके बाद एक प्लाई लेके फर्स्ट वाला निशान से इस, इस तरह से लगा देंगे। उसके बाद इस तरह से करसूत लेके पहले हम बहान लेंगे जो मेरा दाग पे चले आना चाहिए। ठीक है, इस तरह से हम पहले निशान लगाएंगे। हमको सारा पूरा साइड में इस, इसी तरह से निशान लगा देना है। उसके लिए दो इंची का बीट लेके कटिंग कर देना है। कटिंग करके चेक कर लेंगे हम सारा, इसी तरह से कटिंग कर लेना है हमको दोस्तों, देख सकते हैं। उसके बाद इस तरह से कटिंग कर लेना है। उसके बाद इस तरह जो कटिंग करेंगे, दो पला माइनस कर देंगे। उसके बाद फेविकॉल लगा के, फेविकॉल पूरा बीट में फेविकॉल लगाएं दोस्तों। फेविकॉल लगा के इस तरह से निशान पे इस तरह से ठोकना है, सारा उसी तरह से बीट ठोक देना है। ये देख सकते हैं ये बीट हो जो ठोका चुका है। तो अब करेंगे क्या दोस्तों, हम तीन जगह, ये देख सकते हैं तीन जगह हम बीट लगाएंगे। ये देख सकते हैं फेविकॉल लगा देना है। फेविकॉल लगा के चार इंची चौड़ा में प्लाई चीर लेंगे हम। इस तरह से हमको कांटी लगाना है, बसुल्ला से लाख लगा के देख सकते हैं। तीन कांटी दो इंची का लगा देंगे हम। इसी तरह से तीन जगह हम ठोक लेंगे। उसके बाद इस तरह से उसी पे गोड़ा कसना है, छः गोड़ा इस तरह से कस देना है। देख सकते हैं ये हो चुका है। तो इसी तरह से हम गोड़ा लगा के उसके बाद इसमें पलाई ठोक देना है। जो सीट होता है दोस्तों, ये पौने इंची का सीट है। इस तरह से पौने इंची का सीट इसमें कांटी लगा दें। आपको सारा इसमें बताएंगे सारा बात, तो विस्तार से वीडियो देखें दोस्तों। ये देख सकते हैं इस तरह से हो चुका है। इसमें ग्राइंडर भी चला देंगे हम, फिनिशिंग कर देंगे पूरा सही तरीके से दोस्तों। तो उसके बाद ये पिठिया जो है, तो किस तरह से इसका पूरा जानकारी लेने के लिए आपका वीडियो डाल चुके हैं, वहाँ जाके जानकारी ले सकते हैं। इस तरह से कटिंग कर देंगे, देख सकते हैं। इस तरह से कटिंग करके हम ठोक लेंगे इसको। इस तरह से बीच में पार्टीशन दे दे के इस तरह से डेढ़ इंच का भी बीट ऊपर से लगा देना है।
रंदा लेके स्लोप करके फेविकॉल लगा के इसको इस तरह से कांटी लगा देना है। कांटी इसमें पूरा सही तरीके से कांटी लगाएँ, जो बहुत ज़्यादा कांटी देना है दोस्तों, जो कि मजबूती रहेगा। उसके बाद फेविकॉल लगा के ये जो एक इंची का गैप दिए हैं, इस तरह से पलाई फंसा दें। देख सकते हैं ये तैयार हो चुका है। तो इसमें बारह एम एम का पलाई लगा है दोस्तों पिठिया में। इस तरह से बारह एम एम का पलाई दे देना आपको। इस तरह से हत्था हत्था किस तरह से बनता है इसका फुल जानकारी लेने के लिए वीडियो आपको देखना डाल चुके हैं, वहाँ जाके देख सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। इस तरह से बना देना है, देख सकते हैं। इस तरह से चारों साइड कांटी लगा दें पलाई कटिंग करके। जितना मेरा चौड़ा रखिएगा उतना चौड़ा का पलाई लेके कटिंग करके इसको इस तरह से कर देना है। उसमें इस तरह से निशान लगा देना है पहले। इसके बाद नट का इस तरह से पहले छेदा करना होगा दोस्तों, पहले छेदा करके निशान लगा दें, सोफा में भी छेदा करके। उसके बाद इसमें हत्था में छेदा करके इस तरह से इसको फिक्स कर देना है प्लाई को, देख सकते हैं। इस तरह से फिक्स करके इसको लगा दें, नट को टाइट कर देना है। ये देख सकते हैं, ये जो देख रहे हैं खाली, इसमें इसको बंद करना होगा तो इस, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। ये देख सकते हैं ये बंद हो चुका है। तो इसी तरह से बंद करके नीचे आपको हत्था लगाना है, जो कि ये डिजाइन पूरा रहने के बाद देखने में ठीक लगता है दोस्तों गद्दा। ये l sofa है, देख सकते हैं किस तरह से बना है दोस्तों। इसका पिठिया किस तरह से बनता है, हत्था किस तरह से बनाया जाता है दोस्तों, इसका फुल जानकारी लेने के लिए वीडियो डाल चुके हैं, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। और इसका नाप भी।